हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बनाने वाले हैं ट्राउज़र पैंट। उसके लिए मैंने बचा हुआ ड्रेस का फैब्रिक लिया है और ये लेसेस ली हैं। दो तरह की हमारी लेसेस हैं और मेज़रमेंट के लिए मैंने यहाँ पे जीन्स का पैंट लिया है। अब हमने सिंपल तरीके से डबल लेयर में फैब्रिक को बिछा लिया है और मेज़रमेंट के लिए जो हमने पैंट लिया था उसको हमें सिंपल तरीके से डबल फोल्ड कर लेना है और यहाँ पे इस तरह से रखना है हमें। और आसन की साइड से हम दो इंच की यहाँ पे इस तरह से निशान लगा लेंगे और जो ऊपर से है वो सीधी हम आसन पे जाके मिला लेंगे। इस तरह से ऊपर से लाइन, आसन से ऊपर की लाइन हम सीधी रखेंगे आसन का आकार देते हुए। नीचे से भी हम दो इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लेंगे। जिधर साइड हमारा आसन है उधर साइड से हमें दो दो इंच इसको एक्स्ट्रा बढ़ा बढ़ा लेना है लूजिंग के लिए इस तरह से। और नीचे से भी हम दो इंच लंबाई ले लेंगे इस तरह से। और यहाँ पे दो इंच हम इलास्टिक के लिए ले लेंगे, इलास्टिक डालेंगे उसके लिए। तो इस तरह से हमें मार्किंग कर लेनी है। अब दूसरी साइड से हम सिर्फ एक इंच की ही मार्किंग करेंगे, मार्जिन देंगे। जितना आप सिलाई में दबा सकते हैं उतना ही मार्जिन दें और लूजिंग हमें सिर्फ एक ही साइड से, आसन की साइड से ही देनी है। इस तरह से हमने दोनों साइड से मार्किंग कर ली है, देख सकते हैं। मार्किंग करते हुए हम सिंपल तरीके से इसकी कटिंग कर लेंगे। नीचे से भी दो इंच, ऊपर से भी दो इंच हमने नीचे से भी दो इंच का मार्जिन दिया है एक्स्ट्रा। अब यहाँ पे हम सिंपल तरीके से इसकी जो हमने मार्किंग की है उसकी हम कटिंग कर लेंगे। और इस सेम प्रोसेस हम बैक पार्ट कट करेंगे। और ये हमारा फ्रंट पार्ट हम जो कट कर रहे हैं ये हमारा फ्रंट पार्ट है। इसी तरह से हम बैक पार्ट भी कट करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारे फ्रंट पार्ट की कटिंग है उसको हमें फैब्रिक को आगे खिसकाएंगे, अपना फैब्रिक जो हमने रखा था उसको आगे करते हुए हम बैक पार्ट भी कट कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आसन वाली साइड से ऊपर साइड मैंने दो इंच लिया है एक्स्ट्रा और पीछे से हमें इस तरह से डाउन करते हुए मिला लेना है। आसन की दूसरी साइड देख सकते हैं मैंने डाउन करके मिला लिया है। आसन की दूसरी साइड से हम मार्जिन नहीं देंगे, उतना ही रखेंगे जितना हमें सिर्फ सिलाई में देना है, एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं देंगे। नीचे से भी हमें इक्वल रखना है और यहाँ से भी हमें इक्वल रखना है क्योंकि दो इंच की हमने जो मार्जिन दिया था इधर। तो इस तरह से इसकी भी हमारी मार्किंग हो चुकी है। इसकी भी हम कटिंग कर लेंगे सेम तरीके से, आगे से पीछे से।
तो ये था बहुत ही आसान तरीका हमारा ट्राउज़र पैंट कटिंग करने का फ्रेंड्स। और इतना ही आसान इसकी कटिंग का, सॉरी, stitching का भी वीडियो आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आगे हम इसकी अभी stitching करेंगे। तो इसी तरह से हम सेम प्रोसेस से जिस तरह हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग की थी, उसी तरह हम बैक पार्ट की कटिंग कर रहे हैं। तो ये हमारा बैक पार्ट भी कट के रेडी हो चुका है। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे हमने जो हमने बैक पार्ट कटिंग किया था, उसके दोनों आसन मिलाते हुए अंदर की साइड हमें सीधी साइड रखते हुए आसन में सिलाई लगा लेंगे। जो हमने दो दो पार्ट कट किए थे, सेम हमें दोनों को साथ में ही स्टिच करना है। तो ये देख सकते हैं, एक में stitching लग चुकी है, दूसरे में भी मैंने stitching लगा ली है। अब अंदर की साइड सीधी साइड रखते हुए हम इसमें साइड से, दोनों साइड से हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। अंदर की साइड से सीधी साइड रखेंगे, ऊपर की साइड हम उल्टी साइड रखेंगे और इस तरह से हम दोनों साइडों से सेम तरीके से यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद हम इसमें वही लेस यूज़ करेंगे जो हमने अपने ड्रेस में लेस लगाई थी, हाथ पर दामन में लगाई थी। अब नीचे से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। साइड से सिलाई लगाने के बाद ये नीचे से मैंने फोल्ड कर लिया है, दूसरा भी हम फोल्ड कर लेंगे इसी तरह से। ये दूसरा भी हमारा फोल्ड हो चुका है। अब हम अपनी लेस लगाएंगे इसमें। तो यहाँ पे हम सबसे पहले जो चौड़ी वाली लेस थी उसको हम डबल लगा के और भी चौड़ी, चौड़ा बॉर्डर बना लेंगे। जिस तरह पिक में था उसी तरह से मैंने ये ड्रेस बनाने की कोशिश की है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे एक लेयर लगा लेंगे, उसके बाद हम दूसरी सिलाई लगाने के बाद दूसरी लेयर लगाएंगे लेस की। तो इस तरह से ये कि ये चौड़ी बॉर्डर वाली हमारी लेस बन के रेडी हो जाएगी हो जाएगी। अब हम जो पतली वाली लेस है उसको भी लगाएंगे थोड़ी दूर पर, एक इंच की दूरी पर हम पतली वाली लेस लगाएंगे। अभी हम इसमें ही दूसरी साइड में सिलाई लगा देते हैं तो ये हमारी दोनों साइड से फिक्स हो जाएगी। अब यहाँ से हम पतली वाली लेस लगाना स्टार्ट करेंगे। देख सकते हैं इसमें हम डबल सिलाई लगाते हुए इसको फिनिश कर लेंगे और इसी तरह हमें सेम प्रोसेस से दूसरी साइड भी पैर पर लगानी है। तो देख सकते हैं मैंने दोनों साइड में लगा ली है। अब हम अंदर की साइड इसको सीधी साइड करते हुए नीचे से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। जितना हमने मार्जिन दिया था सिलाई का उतना ही हम दबाते हुए इसमें सिलाई लगाते जाएंगे। इसमें मैंने कोई भी पॉकेट वगैरह नहीं बनाई है, बहुत ही इजी तरीके से मैंने इसकी सिलाई की है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे इस तरह से हम इसमें सिलाई लगाते जाएंगे। नीचे एंडिंग तक हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारी सिलाई देख सकते हैं लग चुकी है।
बिल्कुल इक्वल हमारे दोनों नीचे से लेयर आई हैं। तो हमारी सेंटर की सिलाई लग चुकी है। अब हम ऊपर से इस पर नेफा बनाएँगे। एक बार फोल्ड करते हुए हम दोबारा फोल्ड करेंगे और इसको पिनअप कर लेंगे। पिनअप करने से इसको हम सेट कर लेंगे, जिससे कि हमें सिलाई लगाने में दिक्कत नहीं होगी और उतना ही चौड़ा हम नेफा बनाएँगे जितनी हमारी चौड़ी इलास्टिक होगी। तो इस तरह से हम थोड़ी लूजिंग दे देंगे नेफे में, जिससे कि हमारी जो इलास्टिक है वो आराम से इसमें सेट हो जाए। तो इसी तरह से हम डबल फोल्ड करते हुए ऑल ओवर चारों तरफ़ से इसमें नेफा बना लेंगे। नेफा बनाने के बाद हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैं देख सकते हैं, इसी तरह से पिन लगाते हुए मैंने नेफा बना लिया है। अब हम एक एक पिन को हटाते हुए यहाँ पे बस हमें हल्के हल्के हाथों से इसको पकड़, पकड़ते रहना है और खींचना नहीं हमें, और आराम से इसमें सिलाई लगाते हुए हम इसका नेफा बना लेंगे। और ये हमारा नेफा बन चुका है। थोड़ा सा हमें ओपन रखना है इलास्टिक डालने के लिए, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ओपन रखा है। अब यहाँ पे इलास्टिक डालेंगे। इलास्टिक की जो लेंथ ली है मैंने ट्वेंटी टू इंच की ली है। इलास्टिक को हम सेफ्टी पिन की हेल्प से इसमें इसके अंदर डाल लेंगे और इसके जो छो जो सिरे हैं इसके उनको निकालते हुए हम आपस में इस तरह से जॉइंट कर लेंगे। इस तरह से जॉइंट करने के बाद हम खींचते हुए इसको सेट कर लेंगे इलास्टिक को। सेट करने के बाद हम एक सेंटर से इसमें सिलाई और, और लगा लेंगे खींचते हुए। तो इस तरह से हमारा ये पैंट बनके रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे सिलाई लगने के बाद ही हमारा पैंट रेडी हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। तो ये है इसका फाइनल लुक। देख सकते हैं आप किस तरह से एकदम से हमारा पैंट अच्छे से बनके रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। जो इसकी मैंने ड्रेस ऊपर की बनाई थी, चलिए आपको हम वो भी दिखाते हैं। Umbrella cut front open dress और विथ पैंट। तो देख सकते हैं इसका फाइनल लुक। ये मैंने मेहंदी के लिए बनाया था फ्रेंड्स। इससे पहले मैंने ऊपर की ड्रेस का ही वीडियो डाला है, अब मैंने पैंट का डाला है फ्रेंड्स। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद।